हेलो सर, नमस्कार, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आपको पता ही है कि अब विभाग में क्या चल रहा है इस टाइम, जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था। और दोस्तों यहाँ पर जितने भी आउटसोर्सिंग वैकेंसीज में जो लगे हुए हैं लोग या फिर जो संविदा पर कार्य कर रहे हैं और सरकार के मतलब जो गवर्नमेंट जॉब पे एम्प्लॉय कर्मचारी हैं, दोस्तों ये सभी जो है ना ऊर्जा मंत्री यानी सत्ता पक्ष से काफ़ी जो है नाराज़ हैं और इनकी जो मांगे हैं दोस्तों उसको लेकर के ये धरना प्रदर्शन पर 24 घंटे के लिए बैठे हुए हैं। और दोस्तों इससे बहुत सारे क्षेत्रों में जो है बिजली ठप गुल हुई है और बहुत सारे समस्याओं का सामना करना पड़ा है। आप लोग में से ऐसे बहुत लोग होंगे जहां पर लाइट की प्रॉब्लम हुई होगी। आप लोग ज़रूर कमेंट्स करना कि क्या आप लोग के यहाँ दिक्कत हुई है, लाइट कटी थी या फिर नहीं कटी थी बारह घंटे के लिए, दस घंटे के लिए। दोस्तों यहाँ पर धरना प्रदर्शन बैठने का बस एक खास वजह है कि जो उनकी बारह सूत्रीय मांगे हैं वो उसकी पूर्ति करे। और यहाँ पर ऊर्जा मंत्री के साथ दोस्तों बैठक भी हुई थी उनकी, और बैठने के बाद कोई भी सोल्यूशन निकल के नहीं आया है, जिसके वजह से पूरे प्रदेश के जो है जितने भी प्रयागराज हो गए, लखनऊ हो गए, कानपुर हो गए, जितने मिर्ज़ापुर हो गए, जितने भी यहाँ पर कर्मचारी काम करते हैं, संगठन जो उनका बना हुआ है यूनियन, सभी मिल करके जो है खूब ज़बरदस्त जो है धरना प्रदर्शन हड़ताल मचाए लोग और जुलूस यात्रा भी निकाले थे, ठीक है, मसाल जुलूस यात्रा। तो दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं क्या इसका हमारे भर्ती पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है और भर्ती को लेकर के क्या ये अभी अचानक से ये सब कुछ हुआ है या फिर बहुत पहले चल रहा था। तो दोस्तों बता दूं आपको कि ये जितनी भी घटनाएं हुई हैं जो अभी चल रही है धरना प्रदर्शन सरकार के खिलाफ, ये दोस्तों अभी की बात नहीं है, बहुत साल से, बहुत साल से दोस्तों ये पहली बार मतलब ऐसा हुआ है जो अचानक जो है बिजली विभाग वाले जो संविदा कर्मचारी हैं, परमानेंट कर्मचारी हैं, ये सभी जो है अभी सरकार के विपक्ष में खड़े हैं और अपनी मांगों को लेकर बिल्कुल डटे हुए हैं। दोस्तों यहाँ पर होता क्या है कि इनके खिलाफ जो जैसे कि कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जो भर्ती जॉब कर रहे हैं, उनके पास क्वालिफिकेशन भी ठीक है, काम भी अच्छा कर रहे हैं फास्ट और सब कुछ ठीक ठाक है, लेकिन दोस्तों इनकी जो पेमेंट सैलरी जो है ये बहुत निराशाजनक है। जैसे कि कोई काम कर रहा है दोस्तों, अगर इतना मेहनत कर रहा है, लाख दो लाख रुपए की जो है आ, उनकी सैलरी उसके लेवल पर लोगों को मिलती है। जैसे कि मान लीजिए एक एस डी ओ हो गया, एक जे ई हो गया, सत्तर अस्सी हज़ार रुपये सैलरी होती है इन लोगों की। वहाँ पर अगर कोई एक आउटसोर्सिंग में अगर कोई जे ई गया, ठीक है, आउटसोर्सिंग में कोई जे ई गया, तो वो वो क्या करेगा दोस्तों, यहाँ पर वो जो है उससे काम तो लिया जाएगा, लेकिन उसके बदले में उसको मात्र जो है अठारह से बीस हज़ार सैलरी दी जाएगी उसको, ठीक है, अठारह से बीस हज़ार, या फिर वो भी नहीं, आप मान सकते हैं बारह से पंद्रह हज़ार रुपये, जो कि एक प्राइवेट में जो है एक कोई भी लोकल में बिना पढ़ा लिखा भी काम करेगा तो इतना कमा लेता है। तो दोस्तों यहाँ पर मतलब इतनी बुरी हालत है, आपको पता ही है कि जितनी गवर्नमेंट संस्थाएं हैं, गवर्नमेंटेड ऑर्गेनाइजेशन है, सभी जो है प्राइवेट हो रही हैं। वहाँ पर कंट्रेक्चुअल बेस पर भर्तियाँ हो रही हैं और धीरे धीरे जो लगभग सभी सभी कंपनी जैसे एन टी पी सी आप लीजिए, एन टी पी सी जो कि भारत सरकार की कंपनी है, वहाँ पर बिजली बनती है। यू पी सी एल हो गया, यू पी आर एल हो गया, इसके बाद एच पी सी एल हो गया, बी पी सी एल हो गया, जितने भी कंपनियां हैं सरकारी गवर्नमेंट कंपनी है, सभी कंपनियों में जो है आउटसोर्सिंग में या फिर कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जॉब लग रही है। आदित्य बिरला हो गया, ठीक है, जेपी सीमेंट हो गया। अब मैं नाम क्या गिनाऊँ, जेपी सीमेंट तो खैर पर, प्राइवेट है, आदित्य बिरला भी प्राइवेट है। मैं गवर्नमेंट कंपनी की डायरेक्ट बात कर रहा हूँ, ओ एन जी सी हो गया। ये सभी कंपनियाँ जो है प्राइवेट में जैसे कि कॉन्ट्रैक्ट बेस पे, संविदा पे जो है ये भर्ती ले रहे हैं। जैसे सपोज that मान लो आप जो है कि ओ एन जी सी कंपनी है, गवर्नमेंट कंपनी है, वहाँ पर जो है उनको जे जूनियर इंजीनियर की ज़रूरत पड़ी या फिर इंजीनियर की ज़रूरत पड़ गई, तो वो जो है वैकेंसी निकालेंगे, उसमें रिक्वायरमेंट डाल देंगे कि पाँच साल का अनुभव वाला कोई व्यक्ति हमको चाहिए और वो जो है पाँच साल का अनुभव हो और उसको इस फील्ड में काम जानता हो, बीटेक जो है उसका एलिजिबिलिटी हो। तो कोई भी बीटेक वाला जो है जिसके पास पाँच साल का अनुभव है, जो इस फील्ड में काम कर रहा है, आकर के अप्लाई करेगा, थोड़ा बहुत इंटरव्यू होगा, उसका सिलेक्शन हो जाएगा। तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि उन वहाँ पर जो है सैलरी जो दी जाएगी वो दोस्तों बिल्कुल वहाँ पर सेटिस्फेक्शन सेटिस्फैक्ट्री होनी ज़रूरी है। अगर उसको इस लेवल का जो है जॉब है, अगर सैलरी नहीं मिली ठीक ठाक तो वहाँ पर उसको दिक्कत हो जाएगी। अगर वो पहले से कर रहा है तो, या फिर नहीं भी कर रहा है तो फिर उसके हिसाब से, उसके क्वालिफिकेशन के हिसाब से यहाँ पर जॉब मिलना ज़रूरी होता है। दोस्तों चलिए, तो बात ये हो गई, आखिर भर्ती को लेकर क्या यहाँ पर असर पड़ने वाला है, हम इससे बात करते हैं। देखो गवर्नमेंट का जो मत है, अभी आठ सौ इक्यानवे वैकेंसी निकाली है, आठ सौ इक्यानवे, इसके पहले छः सौ कुछ वैकेंसी आई थी दोस्तों, इसके बाद आठ सौ इक्यानवे आई है। आठ सौ इक्यानवे दोस्तों परीक्षा इसकी जो है आप जान सकते हैं नवंबर दिसंबर में हो जानी चाहिए थी किसी भी हालत में, मतलब बहुत ज़्यादा देरी होती दोस्तों, जनवरी तक हर हाल में हो जाना था, लेकिन अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ दोस्तों। इसका क्या लॉजिक है? देखो ये जो ये जो मतलब हंगामा फैला हुआ है, ठीक है, शोर शराबा, ये काफ़ी दिनों से था, ये प्लानिंग बन रही थी और अभी आपको पता ही है कि गवर्नमेंट जो है और बहुत सारी वैकेंसी जो है निकाल चुकी है और इसके अलावा बहुत सारे वैकेंसियों की परीक्षा भी आ चुकी हो चुकी है। तो उसमें जो है वर्क चल रहा था, रिजल्ट वगैरह आ रहे थे, आप देख ही रहे हैं, कंप्यूटर असिस्टेंट वगैरह, असिस्टेंट अकाउंटेंट वगैरह। असिस्टेंट अकाउंटेंट की दोस्तों यहाँ पर परीक्षा हुई नहीं है, ये भी बहुत सारे कमेंट्स कर रहे हैं बच्चे और टी जी टू वाले भी कमेंट्स कर रहे हैं। और दोस्तों आप देख ही रहे हैं कि लाइनमैन की करीब पाँच हज़ार पद खाली हैं, चार हज़ार प्लस पद खाली हैं। तो वो भी जो है वैकेंसी इकतालीस दो पोस्ट आई थी वो लाइनमैन की, वो भी रद्द कर दी गई। आप देख रहे हैं बहुत दिनों से देखेंगे लगभग कई साल हो गए दोस्तों, मुश्किल से हज़ार से डेढ़ हज़ार पद आए होंगे, मुश्किल से कई साल हो गए, कई कई साल हो गए, अभी तक दोस्तों वैकेंसी नहीं आ रही है। और दोस्तों यहाँ पर पढ़ रहे हैं ना लड़के, तैयारी करने वाले लाखों की संख्या में डेली डेली पास हो रहे हैं, डेली डेली बढ़ रहे हैं, भीड़ बढ़ रही है, यहाँ पर फौज तैयार हो रही है और यहाँ पर भर्तियों की संख्या बिल्कुल घट रही है। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर एक प्रेशर बन रहा है, जितने भी अभ्यर्थी यहाँ पर बैठे हुए हैं, सुन रहे हैं मेरी बातों को, आप एग्री करना कि प्रेशर बन रहा है। एक कंपटीशन लेवल जो होता है, जैसे मान लो अगर यहाँ पर एक लाख बच्चे हैं, अगर यहाँ मान लो भर्ती आ गई, एक हज़ार भी आ गई, एक हज़ार या फिर दो हज़ार आ गई, तो वहाँ पर वो बच्चा सिलेक्ट हो जाएगा, मतलब जो ठीक ठाक पढ़ने में होगा। और वो भी ठीक ठाक वाले भी सिलेक्ट नहीं होंगे भाई, ठीक ठाक वाले भी सिलेक्ट नहीं होंगे। यहाँ पर ये हो जाता है ना कि अगर हंड्रेड मार्क्स हंड्रेड मार्क्स के जब मान लो कि कोई कंपटीशन है, तो अगर उसमें बच्चे हो गए एक लाख, तो वहाँ पर मान लो कि अगर मात्र जो है दस पोस्ट है, ठीक है, मात्र दस पोस्ट है, अगर लोगों ने फॉर्म भरा है, सभी लोगों ने फॉर्म भरा है, तो सोचो कि अगर सौ में से, सौ नंबर में से अगर मान लो किसी के इक्यानवे से लेकर के हंड्रेड मार्क्स तक, अगर हंड्रेड तो किसी का आएंगे नहीं, आप मान सकते हैं कि पंचानवे से लेकर के संतानवे तक अगर मान लो इतने लड़के मिल गए नंबर वाले, एक मैं एग्जांपल बता रहा हूँ, तो वहाँ तक जो है इतने लोगों की सिलेक्शन ऊपर से हो जाएगा, बाकी नीचे वाले क्या 85 का सिलेक्शन हो पाएगा? उससे एक अंक नीचे वाले का भी सिलेक्शन नहीं होगा, इस बात की गारंटी है। तो वो तो किसी मामले में कम नहीं है, ठीक है, वो तो बिल्कुल सटीक है, मतलब अच्छा है पढ़ने में, ठीक ठाक वही है, वही ना कहलाएगा कि अगर 95 से, सॉरी 85 से ऊपर वाला जो सिलेक्शन हो गया तो 85 से नीचे 84 होता है, 84 वाला ठीक ठाक ही कहलाएगा। तो देखो यहाँ पर बात यह है ना कि भीड़ की बात है, कंपटीशन की बात है। इतनी भीड़ भाड़ में अगर आप तैयारी कर रहे हैं, अगर कंपटीशन पे वैकेंसी बहुत कम है, तो आपको उसी हिसाब से वर्क करना होगा, मेहनत करना होगा। और एक तरह से मान सकते हैं कि वैकेंसी, मैं तो लक विश्वास नहीं करता, लेकिन कभी-कभी दोस्तों कुछ ऐसी मतलब बात बन जाती है कि करना भी पड़ता है, क्योंकि कंपटीशन का दौर जो है ये बहुत ही अजीब रास्ता होता है। आप मेहनत करते हैं फिर भी आपको उस चीज़ मुकाम हासिल नहीं होता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको मोटिवेट डीमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ, आप पूरी मेहनत करिए, पूरी तैयारी करिए। और वैकेंसी को लेकर दोस्तों अभी बिल्कुल भूल ही जाइए, भर्ती किसी भी सूरत में दोस्तों नहीं आने वाली है। आप अभी मान सकते हैं कि आपको आ, कम से कम दो महीने तक दोस्तों वैकेंसी देखने को नहीं मिलने वाली है। अभी जितना ये शोर शराबा हुआ है इस चलते बहुत सारा प्रभाव प्रभावित हुए हैं सारे लोग। और आ, रही बात इसकी exam date की, tg2 की, दोस्तों एग्ज़ाम परीक्षा इसकी जो है आप मान सकते हैं अप्रैल के लास्ट तक होने के चांसेस हैं। मैं अभी कंफर्म नहीं हूँ, अब तो मुझे ये भी कंफर्म नहीं हूँ मैं परीक्षा हो पाएगी अभी फ़िलहाल में अप्रैल में। अभी यहाँ पर स्लॉट को लेकर ही बात चल रही थी, तो स्लॉट व्लॉट यार तो वो तो ठीक है, एक मैटर है, मानते हैं, बट यहाँ पर डिपार्टमेंट में भी जैसे कुछ ना कुछ अभी बहुत सारा मैटर चल रहा है, इसको लेकर काफ़ी अफरा तफरी मची हुई है। अभी इस पर कुछ बोल नहीं सकते कोई ऑथेंटिक। दोस्तों यहाँ पर हमने आ, पता करने की कोशिश की है, ठीक है, कि परीक्षा को लेकर के जल्दी से जैसे ही इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको हम वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करेंगे। लेकिन दोस्तों एक अंत में, वीडियो का अंत में दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, मैं यही कहूँगा कि दोस्तों एक ही भर्ती पे फोकस मत कीजिए। अगर आप टेक्निकल हैं ना, अगर आपने अच्छे से इलेक्ट्रीशियन की पढ़ाई की है, कंप्यूटर की पढ़ाई की है, दोस्तों Uppcl के अलावा और भी सारी कंपनियां जो उनकी फॉर्म निकलते रहते हैं, ठीक है, गवर्नमेंट कंपनी, टेक्निकल कंपनी, ठीक है, जिसमें तकनीकी शिक्षा पे डिपेंड हो, वैसी कंपनी जैसे कि यार एनटीपीसी हो गया, ठीक है, रेलवे हो गया। इसके बाद रेलवे की वैकेंसी बहुत कम आती है, ठीक है, बट अप्रेंटिसशिप भी कर लो आप, अप्रेंटिसशिप कोई बुरा नहीं है, अगर आपके मेरिट वेरिट अच्छी है अप्रेंटिसशिप आप कर सकते हैं, क्योंकि इसके बाद भी दोस्तों वैकेंसी आएगी रेलवे की, रेलवे की वैकेंसी आनी आनी है, बहुत नहीं आएगी बट आएगी, ठीक है, और उसमें आपको वेटेज मिलेगा, वेटेज बढ़िया अच्छा खासा मिलेगा। तो अप्रेंटिसशिप भी बुरा नहीं है अगर आप अच्छी जगह पे कर रहे हैं तो। इसके अलावा दोस्तों, उसके अलावा अभी जितने भी गवर्नमेंट्स कंपनियां हैं, जैसे कि मान लो कि अगर आपको अप्रेंटिसशिप करना है, सिर्फ रेलवे ही नहीं है, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं, ठीक है, आप वहाँ से भी कर सकते हैं, आप किसी प्राइवेट सेक्टर से भी कर सकते हैं। आप चाहें अगर अच्छी जॉब मिल रही है आपको, प्राइवेट सेक्टर भी आजमा सकते हैं। आप विकल्प देखना ज़रूरी है, आप एक जगह बैठ करके कब तक तैयारी करते रहेंगे, ठीक है, तो विकल्प देखना ज़रूरी है। उन उन बच्चों के लिए मैंने कहा है जिनके घर में फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, अभी बहुत दिक्कत है, आप तैयारी करिए, आपको बेशक एक पोस्ट मिल जाएगी, बट इतना भी हताश निराश मत होइए। अगर आपके पास फुल सपोर्ट है पीछे से, पैसे वैसे की दिक्कत नहीं है, तो आप बिल्कुल कंटिन्यू रहिए। बाकी अगर आपको बहुत दिक्कत हो दोस्तों तो आप बिल्कुल इसको ब्रेक कीजिए और थोड़ा सा दो कदम आगे निकलिए। लाइफ में बहुत चीज़, कुछ चीज़ें हैं, उसको भी करना चाहिए, एक ही चीज़ पे टिका नहीं रहना चाहिए। मैं आपको दोस्तों एक बहुत ही ज़रूरी बात बता रहा हूँ, ये एक बहुत बड़ी बात बता रहा हूँ, मैं आपको डीमोटिवेट बिल्कुल भी नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि जिस हिसाब से दोस्तों चल रहा है ना, एक लाइन में देख सकते हो किसी गाँव से जाता है बंदा और वो दस बारह हज़ार रुपये कमा रहा है, किसी भी गाँव से एक जाता है तार चढ़ के जुड़ने वाला बारह से पंद्रह हज़ार कमाता है वो। और आप जो है आप इतनी तैयारी कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो, और अगर आपको जॉब नहीं मिली, मान लो सपोज that भगवान करे आपको मिल जाए, अगर मान लो नहीं मिली दोस्तों, और ये मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो जितनी देरी हो रही है एग्ज़ाम में, देख लो आठ सौ इक्यानवे परीक्षा कराने में साल साल भर की देरी चल रही है। आठ सौ इक्यानवे परीक्षा आई है, पोस्ट आई है, उसको कराने में साल साल भर का टाइम लग जा रहा है। अब इसमें क्या होगा, उम्र भी बढ़ेगा, उम्र के साथ साथ आप हताश होंगे, निराश होंगे, आप उलझ चुके होंगे पूरी तरह से। तो अगर आप ऑप्शंस नहीं रखेंगे तो फिर आपके लिए दिक्कत है, ठीक है। मेरा मतलब सीधा से यही है कि आप किसी एक चीज़ पर फोकस मत करो अभी वर्तमान में। अगर किसी चीज़, अगर कंटिन्यूटी सब कुछ ठीक ठाक है, मतलब एडमिट कार्ड आने वाला है, एग्ज़ाम हो गया है, नोटिफिकेशन आया है, सब कुछ टाइमली हो रहा है, तो फिर आप बिल्कुल बनाए रखें। अगर किसी परीक्षा, जैसे आप देख सकते हैं कि आप असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन का बच्चा अगर सिर्फ असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन के लिए ही पढ़ता होता, आज उन्नीस की भर्ती थी, बताइए तेईस में हुई है, तीन चार साल का जिम्मेदार कौन था बताइए। अगर वो किसी और, बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो कि और जगह फॉर्म डाल करके उसमें तैयारी करके हो गया होगा। तो इसलिए जो है आप लोगों को आप लोग मतलब बहुत सारे विकल्प जो है ढूंढते रहें, आपका ही भला होगा और सबका भला होगा।